नमस्कार दोस्तों, NIESBUD में Administrative Officer की पोस्ट खुली हुई है। अब मैं आपको बता दूं कि NIESBUD होता क्या है। The National Institute for Entrepreneurship and Small Business Development, जिसे शॉर्ट में हम NIESBUD कहते हैं। ठीक है, आपकी जो पोस्टिंग होगी वो नोएडा कैंपस के लिए होगी। यहाँ पे जो एडमिनिस्ट्रेटिव की पोस्ट खुली है वो नोएडा कैंपस के लिए है। आपका पे बैंड रहेगा इतना, आप देख सकते हैं यहाँ पर 15,600 से लेकर के 40,000 तक। ये लेवल 10 की, अ, जो होती है, अ, पे, पे लेवल वो है। ठीक है, अच्छा अब मैं आपको बता दूँ NIESBUD करता है क्या। आपको दिख गया होगा कि एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जो एंटरप्रेन्योरशिप यानी बिजनेसमैन को बनाता है, बिजनेस बनाता है, उसके ऊपर रिसर्च करता है, प्रमोट करता है, ट्रेनिंग देता है, स्किल डेवलप करता है, ताकि कोई भी एक बच्चा जो है उठ करके बिजनेस कर सके, उसके क्रिएटिविटी को सपोर्ट करते हैं ये लोग, है ना। छोटा कुछ भी बिजनेस उसके दिमाग में आया है वो कर सके, समझ गए। इसके लिए बहुत सारे ये प्रोग्राम्स चलाते हैं जिसके बारे में अक्सर मैं बोलता भी रहता हूँ कि आप हट करके जो है इन सब चीज़ों को भी देखें कि देखिए शायद आपके पास कोई आइडिया हो, आप कुछ शुरू कर सकते हो। तो इसको देखने के लिए इनके पास बहुत सारे ट्रेनिंग प्रोग्राम है, बहुत सारे फ्री भी होते हैं, कई सारे पेड भी होते हैं, तो आप उसका जा करके ले सकते हैं। ठीक है, फिलहाल के लिए आते हैं इस वैकेंसी पे। तो जो इसमें, इसी में है ना, इसी, अ, संस्थान में अब एडमिनिस्ट्रेटिव के ऑफिसर की पोस्ट खुली है, नोएडा में आपकी पोस्टिंग होगी। ठीक है, और याद रखिए इसे आपको 5 मई से पहले पहले भर के भेज देना उन्हें, तो बहुत काफ़ी डेट है लेकिन आपको पहले से उसे करना है। ठीक है, तो चलिए मैं बताता हूँ कि Administrative Officer बनने के लिए यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, ये सैलरी उठाने के लिए। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर 3 एनेक्जर है। 3 एनेक्जर का मतलब दोस्तों समझ जाओ कंटेंट क्या क्या है। पहले एनेक्जर में हम ये देखेंगे कि डिटेल, पोस्ट की डिटेल क्या क्या है। दूसरे एनेक्जर में हम ये जानेंगे कि एप्लीकेशन फॉर्मेट कैसा है, कैसे क्या भरना है। और तीसरे एनेक्जर में हम ये जानेंगे कि आपके लिए गाइडलाइंस क्या क्या हैं, है ना, कि क्या क्या आपको फॉलो करके आना है। अब पहला एनेक्जर यहाँ पर आ चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पर एनेक्जर 1। ठीक है दोस्तों, देखिए सबसे पहले तो पे बैंड मैंने आपको बता दिया लेवल 10 की है, और लेवल 10 में इतना मिलता है 15,600 से लेकर के 39,000, अ, उसमें प्लस फाइव फिफ्टी फोर हंड्रेड ये, अ, <clears throat> भी रहेगा। <clears throat> सॉरी। ठीक है, अब देखिए एज लिमिट की मैं बात करूँ, देखो दोस्तों मैक्सिमम एज लिमिट है 56 ईयर। ठीक है, अब ये भी वैसा ही दोस्तों है ना, इनिशियल लेवल पर आपको जब ये भर्ती डेपुटेशन बेस पे है ये, है ना, मतलब समझ जाइए शॉर्ट टर्म के लिए जॉब रहेगी ये इनिशियल, और फिर बाद में बढ़ाई भी जा सकती है, वो आपके काम पे डिपेंड करता है। तो इनिशियल स्टेज पे 2 साल के लिए आपको रखा जाएगा। ठीक है, इनिशियली 2 साल है, लेकिन जैसे ही एक्सटेंड होंगे तो 3 साल और एक्सटेंड होगा, यानी टोटल 5 साल तो आपको रहना ही रहना है। ठीक है, फिर इसके बाद और एक्सटेंड हो सकता है, वो फिर फर्दर प्रोसेस है कि आपका काम कैसा रहा क्या रहा। ठीक है, चलिए तो ये तो बात हो गई भाई कि एज लिमिट 56 है और पीरियड ऑफ डेपुटेशन, डेपुटेशन का मतलब होता है शॉर्ट टर्म कब तक करना है, तो 5 साल तक मैक्सिमम करना है। एलिजिबिलिटी कंडीशंस की हम अगर बात करें दोस्तों कि एलिजिबिलिटी क्या क्या है, तो देखिए ऑफिसर्स होना चाहिए। अब ऑफिसर से ये मत सोच लेना कि सिर्फ गवर्नमेंट एम्प्लॉय ही अप्लाई कर सकते हैं, ये कतई नहीं है इसमें। साफ साफ यहाँ पे इसलिए लिख दिया जाता है, आगे बहुत ध्यान सुनेंगे जब आपको मैं पढ़ के बताऊंगा इस चीज़ को। क्या बोला देखें जरा, ऑफिसर ऑफ द सेंट्रल, ये तो केंद्र का हो, राज्य का हो, गवर्नमेंट किसी यूनिवर्सिटी में हो, किसी रिसर्च इंस्टीट्यूट में हो, यानी देखो इंस्टीट्यूट भी चलेगा, पब्लिक सेक्टर भाई पीएसयू में भी हो सकते हैं, एनटीपीसी, गेल भेल, बहुत सारी चीज़ें हमारे पास, एनएमडीसी बहुत सारे, है ना, स्टेचुटरी बॉडीज़ में हो सकते हो आप, ठीक है, सेमी गवर्नमेंट दिख रहा आधा आ गया, या फिर पूरा ही प्राइवेट हो सकता है, ऑटोनोमस हो सकता है। ऑटोनोमस का मतलब ही होता है स्वचालित, ठीक है। तो आप समझ गए ना, मतलब ऑफिसर होने चाहिए, लेकिन आपने काम किया भाई, एडमिनिस्ट्रेशन का है ना काम, तो बनी बात है आपने होल्ड किया हो एनालॉगस पोस्ट, है ना, on regular basis in the parent cadre और डिपार्टमेंट, है ना, आपने उस तरह की पोस्ट हैंडल की हो, या फिर छः साल तक आप रेगुलर सर्विस में रहे हो इस पोस्ट में, विद पे बैंड आपका इतना रहा हो नौ हज़ार तीन सौ से लेकर के इतना, विद ग्रेड पे इतना, समझ गए ना, यानी इतनी इतनी सैलरी रही हो, इस तरह से कहा गया है। तो ये और लिखा है, इसको हकीकत मत मान लेना और ये मत सोचना कि ये, ये जिसके पास है भाई सरकारी नौकरी वो तो कर ही रहा है, और ये उनके लिए जिनके पास कोई नहीं है। बस सिंपल बात है कि भाई मैं किसी इंस्टीट्यूट में हूँ और मैंने ये चीज़ देखी है, मैंने एडमिनिस्ट्रेशन से जुड़ी हुई चीज़ें हैंडल की हैं, और सिर्फ एडमिनिस्ट्रेशन से जुड़ी हुई चीज़ें नहीं है, मैं अभी आपको डिटेल में बताऊँगा कि एडमिनिस्ट्रेशन में किस किस चीज़ को ये काउंट कर रहे हैं, ठीक है। चलिए चलिए आगे देखते हैं अभी। अब possessing the following educational qualification, अब ये तो ज़रूरी है भैया, ये एक्सपीरियंस और ये क्या क्या है सब सुनना ध्यान से। एजुकेशन में उन्होंने मांगा है कि मास्टर डिग्री होनी चाहिए आपके रेलेवेंट फील्ड में। अब रेलेवेंट मतलब एडमिनिस्ट्रेशन से जुड़ा हुआ ही होना चाहिए, तो अगर आप पजेस करते हो और उसमें क्या क्या है मैं अभी सब बताऊंगा। अब देखो दोस्तों, मैंने कहा था ना कार्य किस में आता है, एक्सपीरियंस किस में मांगा गया है। एक्सपीरियंस ना ही इन्होंने बोला है एक साल ना ही दो साल, अभी अभी बताऊंगा कि अभी कितना है, ठीक है, आठ साल है, दस साल है, कितना, सब बताऊंगा मैं। चलिए भाई, ठीक है। और मैंने पहले क्लियर कर दिया है कि आप कहीं पर भी हो, आपने बस एडमिनिस्ट्रेशन से जुड़ा हुआ काम किया हो, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या क्या आता है। या तो आपने डील किया एडमिनिस्ट्रेशन से, ह्यूमन रिसोर्स समझ में आ गया, एचआर डिपार्टमेंट होता है जो, establishment, procurement and maintenance of premises, maintenance of premises भी आ गया, बजट आ गया, देखो फाइनेंस एंड अकाउंट मैटर आ गया, central state government university, recognise training और research institutions, autonomous bodies, public sector undertaking, statutory, semi government organisations, है ना, इन सब में अगर आपने ये सारे काम संभाले हैं इन इस तरह के डिपार्टमेंट में, ठीक है। और मिनिमम जो है आठ साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास, Administrative Officer एक्सपीरियंस होना चाहिए, administrative experience in government organisation या फिर कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस। अब ठीक है, ये इसको भी थोड़ा सा माइंड करना जो मैंने बोला आपसे। <clears throat> अब देखिए, experience of having dealt with all matters related to administration, वही बात वापस से बोल दी, बजट, फाइनेंस, अकाउंट से दुनियादारी फला फला बातें फिर से रिपीट कर दी उन्होंने। या फिर आठ साल का एक्सपीरियंस हो पब्लिक रिलेशंस में, वर्क और ऑटोनोमस बॉडीज़ में, ठीक है। यहाँ पर और का मतलब मैं थोड़ा समझाना चाहता हूँ, ये पूरा एक गिना गया, ठीक है। तो अगर किसी के पास ये वाला है कि भाई आठ साल वो किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में या एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में है, ठीक है, रहा हो, एडमिनिस्ट्रेशन देखा हो और साथ में बजट फाइनेंस ये सब देखा हो, एक्सपीरियंस इसका हो, तो वो भर सकता है। अगर ये नहीं है तो फिर अब ये आठ साल देखना है, या तो वो आठ साल तक at least eight years experience in public public relation work, ठीक है, पी पी आर डब्ल्यू जो हो गया, इन गवर्नमेंट भी गवर्नमेंट भी चलेगा या ऑटोनोमस बॉडी यानी प्राइवेट भी चल सकता है ना, ये आप समझ गए होंगे। पी एस यूज़ भी हो गए, रेपुटेड प्राइवेट इंस्टीट्यूट, ये तो लिख ही दिया उसने, इंडस्ट्री में किसी में रहे हो आप, है ना, आप भोपाल के मंडी दीप में ही आपने एडमिनिस्ट्रेशन या फाइनेंस डिपार्टमेंट देखा है, आठ साल आप वहाँ काम कर रहे थे, तो समझ गए हो ना आप। आपने अगर ये आठ साल काम फाइनेंस वगैरह किया है ना, आप आराम से इसको आकर के भर सकते हो, ठीक है। आसान भाषा में समझाने की कोशिश करूँ तो मैं कोई आठ साल से बच्चा या बंदा जो है लगा हुआ था उसमें, है ना, और उसने आठ साल तक फाइनेंस देखा है या ह्यूमन एच आर देखा हुआ है या एडमिनिस्ट्रेशन देखा हुआ है या बजट संभाला है, उसके लिए ये पोस्ट खाली है दोस्तों। समझ गए आप सभी के सभी। अब वो चाहे प्राइवेट में कर रहा हो चाहे वो सरकारी में कर रहा हो, है ना। तो जैसा कि मैंने भोपाल का इंडस्ट्रियल एरिया कहा ही आपसे, मंडीदीप है ना, न्यू इंडस्ट्रियल एरिया, ये सब में। चलिए तो अब देखिए या फिर और दूसरा इनने बोला है कि नॉलेज रहना चाहिए उसको गवर्नमेंट रूल का, रेगुलेशन का, governing service establishment matter procurement, है ना, बजट फाइनेंस, ये तो खैर वही वही बात। अब देखो दोस्तों ये आपके काम का नहीं है, ये डिजायरेबल तो डिजायरेबल का मतलब होता है अगर ये हुआ तो और अच्छा है, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं है, समझ गए ना। डिजायरेबल है, डिजायर्ड है इसकी कि अगर ये होगा तो ठीक है, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, तो इस पर आपको ध्यान नहीं देना। इसके होने से ये होता है कि जब मेरिट लिस्ट बनती है ना, तो जैसे मान लो भाई अब सब दो लोग का यही यही था, एक जैसा हो गया, अब ये देखेंगे कैसे डिसाइड करेंगे, तो देखेंगे किसी के पास डिजायरेबल वाला पाँच साल का एक्सपीरियंस और एडमिनिस्ट्रेशन में अलग से एजुकेशन इंस्टीट्यूट में, तो उसको और थोड़ा सा दे दिया, समझिए, तो उसमें ज़्यादा परेशान मत होइए, ठीक है। अब दोस्तों एनेक्सर टू जैसा कि हमने कहा था एप्लीकेशन फॉर्मेट हमारा कैसा रहेगा, तो भाई नाम, डेट और date of entry into government service आप कब किस में आए थे, date of retirement under central government rules, whether belongs to S C S T आपको बताना है, whether educational and other qualification required for the post are set are satisfied, भाई जो आपने किया वो सेटिस्फाइड कर रहा है नहीं कर रहा है, मत उसमें मत जाइए, आपको सारा कुछ भर के दिखाना है उनको सारा कुछ, ठीक। चलिए भैया डिज़ायरेबल इफ़ एप्लीकेबल अगर है तो लिखिए, नहीं है तो बस जो एसेंशियल वाले ना वो तो आपको भरने ही पड़ेंगे कि मैंने यहाँ यहाँ से किया है मास्टर डिग्री, ठीक है, और ऐसी ऐसी क्वालिफिकेशंस हैं, ठीक। और फिर यहाँ पर आपको भरना है एम्प्लॉयमेंट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, मतलब सबसे पहले कहाँ काम, क्रोनोलॉजिकल मतलब ये हो गया कि अभी कहाँ काम कर रहे हैं, फिर कहाँ काम, उससे पहले कहाँ काम किया, उससे पहले कहाँ काम किया, क्योंकि अपन रिज्यूम में ऐसे ही लिखते हैं ना, अपन अभी जो करंट में होता है उसको पहले ऊपर लिखते हैं, फिर उसके बाद नीचे धीरे धीरे चलते चले आते हैं, ठीक। और चलिए भाई, अच्छा है ना, बाकी फिर ये पे स्केल आपको बता देना है, फ्रॉम टू कितना कितना कहाँ से क्या उठाया आपने, ठीक। ये भी और ये डेपुटेशन पे है इनके। अच्छा ये वाला इंपॉर्टेंट कॉलम हो गया। मान लो अगर आप एम्प्लॉयमेंट हो, आप डेपुटेशन में ऑलरेडी हो, आप पहले से डेपुटेशन में, तो आपको वो डेपुटेशन वाले यहाँ पे जानकारी भर देनी है। पीरियड ऑफ अपॉइंटमेंट कब हुई थी, डेट ऑफ इनिशियल अपॉइंटमेंट है, नेम कौन से ऑफिस में हो, कौन से पोस्ट में हो, ये आपको यहाँ पे लिख देना अगर आप ऑलरेडी इसमें हैं तो, ठीक है। तो समझ गए हो दोस्तों। अब ये जो कॉलम आपको दिख रहा है ना, ये इसमें यहाँ पर आपको ढाई सौ शब्दों में लिख करके बताना है। क्या बताना है कि आपके पास जो एक्सपीरियंस है उस फील्ड से जुड़ा हुआ, तो और उसका कंट्रीब्यूशन आप कैसे अपने एक्सपीरियंस को कंट्रीब्यूट करोगे, ये जो पोस्ट खुली हुई है उसके, उसमें कैसे अपने एक्सपीरियंस को इस्तेमाल करोगे। तो समझ गए ना कि मैं इसके लिए ऐसे कर सकता हूँ, ये कर सकता हूँ, वो कर सकता हूँ। तो ऐसे ढाई सौ शब्दों में आपको यहाँ पे लिख करके बताना है कि मैं आ, मेरे पास मैंने ये भी किया है तो मैं इस एडमिनिस्ट्रेशन में ये भी ओहदा संभाल सकता हूँ, मैं एडमिनिस्ट्रेशन में ये भी संभाल सकता हूँ। तो ये सब जैसे लिखते हैं ना अपन कि मैंने ये किया, तो मतलब अपने बारे में आपको बताना है, यहाँ पर अपने क्वालिफिकेशन जोड़ करके ढाई सौ शब्दों में बोलना है कि आप क्या क्या कर सकते हैं, किस किस काम आ सकते हैं आपकी क्वालिफिकेशन, ये सब वहाँ पर बताना है, ठीक है। अब एडिशनल डिटेल्स में अगर हम देखें भाई प्रेजेंट एम्प्लॉयमेंट के, तो भाई आप कहाँ पर काम कर रहे हैं ये बताना है। क्या सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट में, ऑटोनोमस है, पब्लिक सेक्टर है या अदर है। अदर मतलब प्राइवेट हो गई पूरी, है ना। कोई इंस्टीट्यूशंस में तो आप समझ गए होंगे भाई कोई भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी और सब आ सकती है, ठीक है। और इसमें कोई भी प्राइवेट कंपनी आ सकती है अदर में, तो स्पेसिफाई करना है आपको कहाँ पर है। तो जिसमें भी हो, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट में अगर आप काम करते हैं तो कौन से डिपार्टमेंट में, डिपार्टमेंट सामने लिख देना है, या कौन सा मंत्रालय, कौन सा विभाग, जो भी है। चलिए भाई बहुत बढ़िया। और यहाँ पर हाँ, फिर ये भी अपनी सैलरी भी बतानी है आपको कितना कैसा कैसा था, ठीक है, टोटल इमोल्यूमेंट्स। और यहाँ पर दोस्तों अपना बताना है आपको एडिशनल, आपने कोई अवार्ड जीता है, कोई ऑनर जीता है, कोई पेपर पब्लिश किया है, कोई बुक पब्लिश की है, कोई प्रोजेक्ट है जो आपने चलाया है, कोई रिसर्च आपने पब्लिकेशन की है, कुछ भी किया है एक्स्ट्रा जो भी है आपके पास, अवार्ड, स्कॉलरशिप जो भी हो, है ना, वो सब यहाँ पे आपको कर देना है, ठीक है। ये भी ध्यान रखेंगे इस बात को। और याद रखिए जो भी आप क्वालिफिकेशन बता रहे हैं ना, ये फॉर्म जब आप भेजेंगे, देखिए है तो फॉर्म ऑफलाइन, तो आपको इसे भेजना पड़ेगा, नहीं वैसे वहाँ भेजने की जरूरत नहीं, आप एक काम करना मेल कर देना। मेल करने के लिए यहाँ पर है एक मुकेश जी करके एट द रेट, तो उसमें आपको भेजना है, तो उसमें भेज देना आप। ये बाकी चीज़ें तो थोड़ी सी अटपटी सी लगती हैं कि पहुँचे नहीं पहुँचे पता ही नहीं होता, ठीक है। और ये है दोस्तों आपको मालूम हो गया होगा सर्टिफिकेशन बाय द एम्प्लॉयर, मतलब आप जहाँ पे भी काम कर रहे होंगे ना भाई किसी भी विभाग में, जैसे आप प्राइवेट में क्यों ना हो, तो आप जब वो वहाँ पर हैं तो उनसे भी तो सर्टिफिकेट चाहिए कि भाई हाँ इस बंदे का पिछले पाँच साल में कोई भी क्राइम रिकॉर्ड नहीं है, कोई भी गलत चीज़ नहीं है, है ना, कोई भी विजिलेंस या डिसिप्लिनरी एक्शन यानी कुछ भी गलत इन्होंने नहीं किया है, अभद्र व्यवहार नहीं किया है। देखिए यहाँ पे ये चीज़ काम आ जाती है, है ना। कोई भी पेनल्टी आपके ऊपर इम्पोज नहीं हुई है पिछले दस सालों में, पिछले पाँच सालों में कोई भी आ, क्या कहना चाहिए, आ, हाँ गलत चीज़ नहीं हुई है, वही वही बात, ठीक है। तो इसमें उसके साइन होंगे, तो ये आप जहाँ पे काम कर रहे हैं ना वो अथॉरिटीज़ में साइन सील करेगी, ठीक है। तो ये सब आपको भेजना है भैया, सब ये पूरा निकाल लेना, इसकी लिंक मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है। और ये गाइडलाइंस है दोस्तों की गाइडलाइंस में आपको मालूम है क्या क्या चीज़ होती है कि एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, आपको कोई भी टी ए डी ए नहीं मिल रहा है, है ना, ट्रैवलिंग अलाउंस नहीं मिलेगा। आप नोएडा दिल्ली जब आएंगे इंटरव्यू के लिए, अगर आप शॉर्टलिस्ट हो जाते हैं तो, ठीक है, तो कुछ भी ऐसा नहीं मिलना है। और बस ठीक है, इसमें इतना ही है, खास बात तो और कुछ है नहीं। और ये रहा दोस्तों, मैं आपको ये बताने वाला था, ये रही वो चीज़ जिसमें आपको भेजना है ना, M K Gupta at the rate NIESBUD dot G O V dot in, ठीक है। इसमें आपको सारे मेल करने हैं अपने सारे दस्तावेज, आप समझ गए होंगे सारे दस्तावेज मतलब सारे दस्तावेज, आप S C O, S T O, O B C O, E W S O, है ना, फिजिकली विद फिजिकली हैंडीकैप हो, कुछ भी हो, अगर आप भर रहे हैं इसे तो अपने सारे दस्तावेज भेजेंगे, tenth twelfth marksheet, graduation, masters degree, सब कुछ होगा उसमें, ठीक है। और ये जो एम्प्लॉयमेंट और ये एप्लीकेशन फॉर्म भी होंगे इसमें, और साथ में ये वाला जो है ना, ये एनओसी की तरह काम करता है, जो कि हमें कोई आपत्ति नहीं है, इनके खिलाफ कोई क्राइम रिकॉर्ड नहीं है, कोई पेनल्टी नहीं है। तो ये सब आपको अलग से पहले प्रिंट निकालना, भरना और फिर लिफाफे में बंद करना और फिर भेज देना पते पर, ठीक है, जो पता आपको ऊपर दिया हुआ है। नहीं तो ये सबसे बढ़िया तरीका यही है कि आप इसे मेल करें। आप मेल करेंगे ज़्यादा अच्छा है, कहीं भी आपको जाना वाना नहीं पड़ेगा, नहीं तो उसमें पोस्ट करने में दिक्कत होती है, ठीक है दोस्तों। तो याद रखेंगे M K Gupta at the rate NIESBUD dot G O V dot in, इसको अच्छे से देख लो, लिख लो कहीं पर और फिर इसमें मेल कर देना, ठीक है। चलिए भाई दोस्तों, तो यहाँ पर ये वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। जानकारी आपके काम की हो तो आप इसका लाभ उठाएं और नहीं हो तो इसे आगे बढ़ा दीजिए, जिसके काम का होगा वो इसे ले लेगा, ठीक है दोस्तों। आपने सुना उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। कोरोना से सुरक्षित रहें, टीकाकरण जरूर करवाएं, दो गज की दूरी बनाए रखें।